ओम शांति। बहुत धीरे आवाज आती है। ओम शांति। भाई ब्रजमोहन जी ने जो बातें कही कि हम बहुत समय से नई पुस्तक नहीं ली है और बड़े डिटेल में उनसे मेरा खास लगाव, उनसे उनको जब भी मैं सुनता हूँ लगता है कि और बोलते रहें। उनका अनुभव बहुत गहरा है आध्यात्मिक। मंच पे बैठे ब्रह्म कुमारी बहन पुष्पा जी, स्वामी ब्रह्म देव महाराज जो आए हुए हैं, इट्स, uh, ये मेरा सौभाग्य है कि आज मैं उनके दर्शन कर सका यहाँ पे। वेस्ट इंडीज़ में स्वामी रामकृष्ण परमहंस के मार्ग को, उनके ज्ञान को आगे बढ़ा रहे हैं। ब्रह्म कुमारी बहन लक्ष्मी जी और आप सब बाबा के बच्चों को मेरा सत सत नमन। आज बहुत शुभ दिन है, महाशिवरात्रि, भगवान शिव की जो आज हमने सुनी भाई ब्रजमोहन जी से, कुछ कहीं गहरा, और मुझे आशा है कि आप लोग जिस भाव से वो ब्रजमोहन जी बोल रहे थे उस भाव को आप पकड़, उन्होंने आपने पकड़ा होगा। मैं एक आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ। यहाँ पे पीछे, आपके पीछे बारह चौदह अच्छे कोटेशंस लिखे हुए हैं। आप में से कितने लोगों ने पढ़ा है उसको? कुछ लोगों ने पढ़ा है। पढ़ लीजिएगा, जाने के पहले ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अगर उसको आप पढ़ के जीवन में अनुसरण कर लें तो सारा सत्संग हो जाएगा। मैं बैठे बैठे पढ़ रहा था जो, चलिए पूछता हूं मैं आपसे, आपके अनुसार सबसे बड़ा दुश्मन कौन है आपका? कौन बताएंगे?
आप क्या कह रहे हैं बताएं? क्रोध। और कोई? मन, मन आपका अहंकार, ये सब सिम्टम्स हैं मन के। तो जो मन है, हम देखते फिरते हैं ना बाहर, बाहर की तरफ कि सारा गलत बाहर हो रहा है, ये गलत हो गया, वो गलत हो गया, क्रोध आ रहा है, काम आ रहा है, बहुत कुछ उपद्रव चल रहा है। तो जो आपका मन है, अगर उस मन के ऊपर गहरे प्रयोग किए जाएं, जिसके लिए मैं ब्रह्म कुमारी विश्वविद्यालय और आप सबको जो, जो इस मार्ग पे चल रहे हैं, जो आप दीदी के चेहरे को देखोगे तो बड़ा, मैं बार बार ही कहता हूँ, उनके चेहरों से कुछ गजब की चमक निकलती है। तो ये जो मन के ऊपर गहरा प्रयोग चल रहा है इस विश्वविद्यालय में और आपके जिंदगी में इसके थ्रू, उस गहरे प्रयोग के कारण मन आपका, जो मेरा अपना अनुभव है, मैं अपने अनुभव से बोल रहा हूं, दुश्मन रूपी मन दोस्त बन जाता है। और अगर मन आपका दोस्त बन गया तो आप स-, आप सब बाबा के बच्चे होने के नाते इस प्रयोग की, इस प्रयोग के ऊपर चलते हुए आपकी जिंदगी, ये जन्म तो सुधरेगा ही, मानव जन्म जो आपको मिला वो तो सुधरेगा ही, लेकिन क्या कुछ नहीं हो सकता वो शब्दों में बयान नहीं कर सकता अगर आपका मन इस मार्ग पे चलते हुए दुश्मन से दोस्त बन जाए। गलत तो नहीं कह रहा? कितने लोग राजी हैं इस बात से? थोड़ा हाथ खड़ा करके बताएं। बहुत लोग राजी। तो ये है, ब्रजमोहन भाई ने बहुत गहरे में वो बातें कही, और यथा राजा यथा प्रजा, उन्होंने मेरा नाम भी लिया। मैं तो अभी चुनाव के बाद लोग मुझसे पूछ रहे थे भाई क्या हुआ, ऐसा रिजल्ट कैसे आ गया। तो आप सबको भी शॉकिंग रिजल्ट लगा दिल्ली का, सड़सठ सीटें आउट ऑफ सेवेंटी। तो उसका आध्यात्मिक आंसर है एक। अरविंद भाई और मैं दोनों, मैं उसका एक एग्जाम्पल देता हूँ। एक हाई कोर्ट में किसी और पार्टी के द्वारा पिटिशन है हमारे खिलाफ कि पिछले चुनाव में हमने ज़्यादा खर्चा कर दिया तो हमारी we should lose our right to contest. तो हम बेचा हम बात कर रहे थे अरविंद भाई से, तो बोला कि जी अरविंद भाई अगर ये आ गया ना इसका उल्टा परिणाम कि आप नहीं लड़ सकते चुनाव, तो मुख्यमंत्री बनना मुश्किल हो जाएगा। <laughs> तो, तो अरविंद भाई ने कहा कि खूब हंसे पहले, फिर कहते हैं कि हम मुख्यमंत्री बनने आए यहाँ पे। अब जिसको ये लगाव नहीं है कि हमको मुख्यमंत्री बनना है, मंत्री बनना है, वो कहीं ना कहीं मन के तल पे कुछ ऐसा प्रयोग कर रहा है जो कि मन को देख पा रहा है। अगर आप गहरे से देखेंगे तो सारे के सारे वृत्तियां, जो किसी ने कहा क्रोध, किसी ने कहा अहंकार, ये सारे वृत्तियां जब उठती है मन से और तनिक थोड़ी देर के लिए अगर आपने डिस्टेंस कर लिया अपने आप को उससे, वो वृत्तियां उठी और चली गई। सबके मन में उठती है, यहाँ जितनी दीदी हैं सबके मन में उठती हैं, बुद्ध के मन में भी उठती है। वृत्तियां तो उठती ही उठती हैं, क्रोध भी उठता है, काम भी उठता है, लेकिन एक वॉचफुल है, एक, एक दृष्टा जिसने देख लिया, वृत्तियां उठी और चली गई। और अगर मन के ऊपर आपका भगवान शिव बाबा का आशीर्वाद के जरिए मन के ऊपर अगर आपका मालिकाना हक हो जाए तो गधा के ऊपर आप चल रहे हैं, गधा आपके ऊपर चल रहा है, आप, आपको दिख जाएगा जिंदगी में। तो ये मैंने पहले भी ये बात कही और इसलिए मैंने बार बार मुबारकबाद दिया था ब्रह्म कुमारी इंस्टीट्यूशन को और विश्वविद्यालय को, जो माउंट आबू में गहरा प्रयोग चल रहा है, कि राजनीति का आध्यात्मिकीकरण ये जड़मूल में है। गलत नहीं कह रहा, सही है ना? अगर नेताओं का और जिसको आपने सौंपा है पार्लियामेंट, विधानसभा, इतने सारे दायित्व दिए हैं, अगर उनके मन में, उनके मन के ऊपर अगर ब्रह्म कुमारी विश्वविद्यालय का प्रयोग ढंग से हो जाए तो मुझे लगता है कि वो जो गॉडली, आप हर शब्द के हर चीज के पीछे गॉडली अटैच करते हो, तो गॉडली काम, वो जो गॉडलीनेस है, तो वो मुझे लगता है कि इस जड़ मूल में वही कारण है। राजनीति का आध्यात्मिकीकरण ही होना चाहिए। अगर राजनीति का आध्यात्मिकीकरण हो जाए तो जो मैं अपने विधानसभा में कहता फिरता हूं, आज भी कहता हूं, जब भी मैं चर्च जाता हूं या गुरुद्वारा जाता हूं या मंदिर जाता हूं या मस्जिद जाता हूं, तो मैं कहता हूं कि मेरी ये एक मन की स्थिति और मैं मन में ऐसे विचार गहरे उठते हैं कि क्या मेरा पूरा का पूरा विधानसभा क्षेत्र गुरुद्वारा नहीं हो सकता, मंदिर नहीं हो सकता, मस्जिद नहीं हो सकता, गिरजाघर नहीं हो सकता क्या? क्योंकि अगर ये उठ-, अगर ये हो गया तो जो भाव आपको यहां बैठे आ रहे हैं, मन अभी थोड़ी कंटेन्ड होगा, मन को अभी थोड़ी आपने लॉलीपॉप दी है कि आज सत्संग सुन रहे हैं, तो थोड़ा सा कहीं हिलोरे मार रहा होगा, लेकिन अभी चुपचाप बैठा होगा, आपने उसको बैठा रखा है। वो परमानेंट ब्लिस में घुस सकता है अगर उसको आध्यात्मिकीकरण से वाकई में जोड़ दिया जाए। और फिर पूरे का पूरा विधानसभा क्षेत्र मेरा, मुझे लगता है, मैंने हर भाइयों को बोला है, जब मैं, जब भी मैं उनको संबोधित करता हूं तो कहता हूं कि जितने भी क्षेत्र में बहनें हैं, जितने भी क्षेत्र में बेटियां हैं, हर भाई अपने क्षेत्र में रहने वाली बहन को बहन माने और दिल से माने, और हर क्षेत्र में रहने वाली बेटी को बेटी माने। तो ये बलात्कार क्या चीज़ है? एक ऐसे मन की अवस्था है। अगर बलात्कारी को भी पूछे कभी बाद में कि ऐसा क्या हुआ था जो ये घटना घटी, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि as a government, as a society, हम लोग, ये हम लोगों का फेल्यूर है, क्यूमुलेटिव फेल्यूर है, उसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि हमने ऐसे हालात, ऐसे वातावरण पैदा ही नहीं किए जिसमें हर इंसान को एक मौका मिले अपने मन के ऊपर प्रयोग करने का। तन के ऊपर प्रयोग करने का मौका नहीं मिल रहा। जब आप कहते हैं मन थिर तन थिर सुरत सब थिर, तो ये पहले तन तो थिर हो, उसके बाद मन थिर होता है। जब तन में ही इतनी बिच, इतना विचलन है, इतना विचलित है, तो मैं तो बहुत गहरा लगाव है आपके इंस्टीट्यूशन से। और जब जब मैं, चूँकि मेरे सेंटर है, मेरे आए हुए हैं, दादाजी आए हुए हैं, आपके यहाँ बार बार जाता हूँ, तो जब भी थोड़ी सी है ना वो धूल चढ़ जाती है तो, तो फिर वहाँ जाकर के धूल झाड़ लेते हैं। धूल जब झड़ जाता है तो फिर, फिर एक नई ऊर्जा। और ये वॉचफुलनेस, आप सब ऑलरेडी प्रैक्टिशनर हैं इस पाथ के, तो जो वॉचफुलनेस की जो आप विधि बताते हो, एक देखने की, एक दे, एक तो देखना है सिंपल देखना, और एक जो देखने की ध्यान के जरिए आप विधि बताते हो, उसके जरिए अगर आपने आज जब जितने लोग आए, चूंकि मैं तो लालची आदमी हूँ, मेरा लालच ये है कि आप सब दिल्ली के हैं, अगर आप ये दायित्व लें कि अपने क्षेत्र में रहने वाले हर, हर आदमी को, हर बहन को, हर भाई को कहीं ना कहीं मन के तल पे यहाँ ला करके प्रयोग में करवा दें, तो मेरा दिल्ली सुरक्षित हो जाएगा।
और ये एक तरह से दायित्व मैं दे के जा रहा हूं कि ये मैं साथ में गवर्नमेंट के को रिप्रेजेंट करते हुए आपसे जो कुछ भी जब भी ऐसे प्रयोग करने का कोई मौका मिलेगा तो उसको हमें मिलके करना चाहिए। तो जो दिल्ली को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने की बात कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर से कम मन की स्थिति से ज्यादा करना पड़ेगा। अगर मन नहीं ठीक होगा तो इंफ्रास्ट्रक्चर से क्या होगा? अगर मन के तल पे प्रयोग करके अगर मन को ठीक नहीं किया आपने, तो बना लीजिए फ्लाईओवर्स, बना लीजिए स्टेडियम्स, कुछ नहीं होने वाला। और भारत की जो भगवान शिव की जो विरासत है, अगर आप ले भी उस तरह से काउंट करें नहीं, नहीं तो भगवान शिव तो हर वक्त, इस वक्त, हर वक्त हैं। आपका प्रिज्म नहीं उसको ढूंढ पा रहा, वो आपकी कमजोरी है। लेकिन जो ये भारत को जगत गुरु बनाने की चारों तरफ होड़ मची हुई है, उसमें बगैर मन के ऊपर गहरे प्रयोग के, बगैर हर इंसान को, एक मैं कहीं पढ़ा था मनुष्य बनो, तो बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। उनको कहते ही थे मनुष्य बनो। अब मनुष्य सोच रहा है मनुष्य क्या बनना है, इसका मतलब कुछ ना कुछ मनुष्य की ऐसी क्वालिटी है जो कि मिसिंग है आप में। तो बगैर मनुष्य बने और बगैर मन पे, मन के ऊपर प्रयोग किए भारत को जगत गुरु बनाना तो छोड़ दीजिए। ये जो इतनी घृणित काम जो हो रहे हैं कि तीन साल के बच्चे से बलात्कार, सिर शर्म से झुक जाता है। स्वामी जी आए हुए हैं वेस्ट इंडीज से, क्या लेके जाएंगे यहां से, क्या बताएंगे वहां पे कि भारतवर्ष जिसको आप अध्यात्म का एक केंद्रीय बिंदु मानते हो, वहां ऐसी घृणित घटना घट रही है। तो हम सब भाइयों और बहनों का यहाँ पे एक मैं हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूं, ये कहीं ना कहीं हम सबको दायित्व लेना पड़ेगा कि अपने क्षेत्र में, चाहे तो वो धीरे धीरे डालिए उसके, हो सकता है कि वो BrahmKumaris के नाम से ना आए, तो धीरे धीरे कहिए कि मन के ऊपर उसको अपना लालच दिखाइए कि भाई देखो तुम्हारा, तुम जो इतना शांत रहते हो, तुम्हारे घर में इतनी शांति रहती है, तुम्हारा अगर बच्चे हो तो पढ़ने में मन नहीं लगता, व्यवसाय में मन नहीं लगता, तो उनको अपना लालच दिखाइए कि अगर मन के मन के तल पे प्रयोग करने में तुम सक्षम हो गए तो तुम्हारा व्यवसाय कई गुना बढ़ जाएगा, तुम्हारी पढ़ाई कई गुना अच्छी हो जाएगी। धीरे धीरे करके उसको लाना शुरू करिए ध्यान में। मेरा ऐसा मानना है कि बगैर ध्यान के, बगैर मन के तल पे प्रयोग के कुछ भी नहीं होने वाला। छोड़ो भारतवर्ष कहाँ बनने वाला है। तो आप सब, चूंकि परमात्मा ने आपको ऐसी ड्यूटी दी और मैं बार बार इससे बहुत प्रभावित हूँ कि इस काम को आप बहुत अद्भुत तरीके से कर रहे हैं। एक आखिरी बात कहूँगा, चूंकि आज भगवान शिव का जन्मदिन है, तो आप इसे कितने लोग मेला गए हो? हाथ खड़ा करो, कितने लोग मेला गए हो बचपन में? या बचपन में कोई मेला गए हो? बचपन में जो मेला गया है कुछ लोग गए, बाकी लोग नहीं गए मेला। तो जो लोग मेला बचपन में गए हैं, जब तक आपने अपने माँ की या पिता की हाथ पकड़ रखी थी, उंगली, है ना, ऐसा उंगली पकड़ के चलते थे, तो मेला में ये चमक रहा है, वो दमक रहा है, वो झूले हैं, ये है, वो है, उसका खूब आनंद उठा रहे थे। और अचानक आपके, आपका हाथ पिता की उंगली से छूट गया। हुआ है कभी किसी के साथ ऐसा? छूट गया हाथ, तो क्या हुआ? छूटते के साथ आप वही चकाचौंध सारी वो सब आपको खाने को दौड़ रही हैं अब, वही दुनिया के जितने भी। तो मेरा ये कंक्लूडिंग, मुझे कहा भी गया काइंडली कंक्लूड, तो कंक्लूडिंग लाइन मेरा ये है, अगर आपने बाबा की उंगली पकड़ी हुई है तो दुनिया के मजे भी ले सकते हो। अगर आपने बाबा की उंगली छोड़ दी तो ये सारे मजे खराब हो जाएंगे। तो मुझे लगता है कि इसमें मैंने बहुत कुछ कह दिया, और हम सब प्रयास करें, चूंकि मनुष्य हैं तो कहीं ना कहीं गलती होती रहती है। अगर मैंने कुछ ज़्यादा बोला होगा तो मुझे माफ़ करिएगा, चूंकि <laughs> तो बाकी मैं नेता नहीं हूँ, आम आदमी हूँ, तो आम आदमी के नाते आपसे बात करी मैंने। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान शिव आपके ज़िंदगी में अवतरित हों, बाबा आपकी ज़िंदगी में अवतरित हों, आपकी, आप, आप हमेशा उनकी उंगली पकड़ के घूमें, उंगली छूटी नहीं, नहीं चाहिए। जिस दिन मन में कुछ भूचाल आए ना तो लगा पता करना उंगली छूट गई है कहीं ना कहीं, तो उंगली छूटी नहीं, नहीं चाहिए, उंगली पकड़ के रखना और ज़िंदगी बहुत मज़ेदार गुज-, गुज-, गुजरेगी। और जैसा मैंने कहा, अगर आपकी उंगली पकड़ी हुई हो तो मेरी दिल्ली भी अच्छी चलेगी। बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।